जय हिंद, bajrangistudypoint में आप सभी का स्वागत है। सभी van_daroga वालों के लिए खुशखबरी है कि उनकी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए नोटिस आ चुकी है, यानी अब उनका अभिलेख परीक्षण होना है। तो इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे कि कब से DV स्टार्ट होगी और क्या शेड्यूल रहेगा। और van_daroga के बाद हम लोग forest guard के भी मेडिकल पर चर्चा करेंगे, रिजल्ट पर कि उसका रिजल्ट कब आएगा और उसकी DV कब तक होगी। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको एक चीज़ दिखा दूं। ये मैंने अपने ही चैनल पर सात दिन पहले एक वीडियो डाला था कि upsssc vandaroga DV notice कब तक आएगी, जिसमें मैंने ये बताया था कि vandaroga DV notice अगले एक सप्ताह में संभावित है। यानी मैंने एक हफ्ते पहले बताया था कि एक सप्ताह में, वन वीक में आ जाएगी, और आज नेट सात दिन बाद उसकी DV की नोटिस आ गई है। और इसमें मैंने ये बताया था कि DV मई के अंतिम सप्ताह में संभावित है, और यही हुआ भी है। और ये भी बताया था कि DV एक सप्ताह के अंदर कंप्लीट करा ली जाएगी। तो सेम चीज़ आपके साथ हुई कि आपकी DV छः दिन में कंप्लीट हो जाएगी। यानी आपको जो भी खबर दी जाती है वह पूरी तरह से जेन्युइन होती है और ऑथेंटिक होती है। तो इसलिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि UPSSSC से जुड़ी कोई भी अपडेट अगर आती है तो आप सब तक तुरंत वीडियो के माध्यम से साझा कर दी जाए। और इस कटिंग पे आप भरोसा कर सकते हैं कि हाँ, जो भी बताया जाता है वो एकदम ऑथेंटिकेट होता है। तो आइए अब बात कर लें UPSSSC vandaroga की डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन से संबंधित लेटर की। UPSSSC ने आज ऑफिशियल साइट पर अपना ये नोटिस अपलोड किया है, जिसपे इन्होंने लिखा है कि van_daroga मुख्य परीक्षा दो हज़ार बाईस के अंतर्गत वन एवं वन्यजीव विभाग के निर्माणाधीन van_daroga के सात सौ एक पदों पर यानी फिजिकल में सफल चौदह सौ दो अभ्यर्थियों का मानक परिणाम जारी किया जा चुका था और उन्हीं का DV होना चुका है, होना है, क्योंकि इससे पहले उनका फिजिकल का रिजल्ट जारी हो चुका था। तो भाई जो फिजिकल में पास हैं अब उसी का DV होना है, उन्हीं लोगों का DV होना है। और सात सौ एक पदों के सापेक्ष उन्होंने चौदह सौ दो लोगों को पास किया, यानी जस्ट दो गुना पास किया है। और ये उन्होंने DV का कार्यक्रम दिया है कि कब कब DV होना है। देखिए आपकी DV स्टार्ट हो रही है इक्कीस मई से, ये देखिए पहला है इक्कीस मई, और आपका दो शिफ्टों में होगा। एक तो पहला प्रथम पाली में एक सौ बीस स्टूडेंट रहेंगे और दूसरी पाली में भी एक सौ बीस स्टूडेंट रहेंगे, यानी एक दिन में दो सौ चालीस लोगों की DV कंप्लीट कराई जाएगी। उस तरह ये दिन आप, ये DV आपकी छः दिन चलेगी। और यहाँ पे इन्होंने लास्ट में दिखाया है कि जो ती-, तीस तारीख को सेकंड शिफ्ट होगी उसमें बयासी प्लस स्टूडेंट रहेंगे और जो एबसेंट हो जाएंगे वो होंगे। अब इन्होंने यही लिखा है कि बयासी प्लस अनुपस्थित अभ्यर्थी, यानी जो दिए गए टाइम पीरियड में ना जा पाएँ वो यहाँ पर जा सकते हैं। हालांकि ऐसा उन्होंने क्लियर कट नहीं बताया, बस यही बताया है बला-, बयासी प्लस अनुपस्थित अभ्यर्थी। तो इसका मतलब यही हुआ कि जिन्होंने इस अपनी डेट में DV ना कराई हो वो लास्ट में जाके अपनी DV करा सकते हैं। और आयोग ने ये भी बताया है कि उनके डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन लेटर, यानी जो भी उनका एडमिट कार्ड टाइप में आप समझ सकते हैं, जो लेटर होगा वो भी वेबसाइट पर अपलोड कर दिया गया है और आपको जो जो डॉक्यूमेंट्स ले जाने हैं उनको भी वहां पर बता दिया गया है। तो आप सभी लोग अपना अपना डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन लेटर डाउनलोड कर सकते हैं, यहाँ पर उन्होंने साफ क्लियर कह दिया है। तो खैर ये अच्छी बात है कि van_daroga वालों की DV छः दिन में कंप्लीट हो जाएगी।
और टोटल 1402 अभ्यर्थियों को इसमें डीवी करा ली जाएगी। तो खैर van_daroga वालों के लिए बधाई कि उनकी अभिलेख परीक्षण की डेट आ चुकी है, जो कि 21 मई से 21 मई से शुरू हो जाएगी और 30 मई तक, 21 मई से 30 मई तक 6 दिन में आपकी डीवी कंप्लीट करा ली जाएगी। तो जो लोग डीवी के लिए एलिजिबल हों वो अपना एडमिट कार्ड UPSSSC की वेबसाइट से डाउनलोड कर सकते हैं। UPSSSC dot G O V dot in पर उनका एडमिट कार्ड अपलोड कर दिया गया है। अब बात कर ले हम लोग forest guard के मेडिकल रिजल्ट की और डीवी की बात कि इनका forest guard वालों का मेडिकल का रिजल्ट कब तक आएगा। तो देखिए, यही कयास लग रहे थे कि पहले उन्होंने कंबाइंड टेक्निकल की डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कराया, फिर उसके बाद उन्होंने वीडियो वालों का डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कराया, उसके बाद van_daroga वालों का अब लग गया है। तो पूरी उम्मीद अब ये है कि van_daroga वालों के बाद forest guard के नंबर आ जाएगा, यानी अब forest guard की ही डीवी कराई जाएगी। और इसके 99.99% चांसेस हैं कि अब van_daroga के बाद forest guard वालों की ही डीवी होगी। तो भाई जब डीवी होगी तो मेडिकल का रिजल्ट भी कभी या किसी न किसी दिन आ सकता है। तो अब ज़्यादा दूर नहीं है forest guard को रिजल्ट, मेडिकल रिजल्ट को लेकर, और ना ही अब इसमें डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में ज़्यादा टाइम लगेगा, क्योंकि आयोग ने एक महीने में दो एग्जाम की या दो भर्तियों की डीवी कंप्लीट करा ली है। क्योंकि जब van_daroga वालों की डीवी हो जाएगी तो एक महीने में दो डीवी कंप्लीट हो जाएंगी। तो इस तरह हम मान सकते हैं कि forest guard वालों का भी नंबर अब जल्दी आएगा और मोस्ट प्रोबेबली vandaroga वालों के बाद forest guard का नंबर आ जाए डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में। तो उम्मीद यही है कि vandaroga के बाद forest guard वालों का नंबर हो। बाकी आयोग की महिमा वही जाने, सचिव जी की मन की बात वही जान सकते हैं कि वो अब आगे किसका प्रोसेस आगे बढ़ाएंगे। तो फिलहाल इस वीडियो में ये अपडेट है कि van_daroga वालों के लिए डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन की डेट आ चुकी है, 21 मई से शुरू हो रहा है। दो शिफ्ट में उनकी डीवी होगी, एक शिफ्ट में 120 बच्चे बुलाए जाएंगे और पूरे दिन में 240 लोगों का डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कंप्लीट कराया जाएगा और उनके एडमिट कार्ड या डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन लेटर वेबसाइट पे अपलोड कर दिए गए हैं। जो भी लोग एलिजिबल हैं अपना वेरिफिकेशन लेटर डाउनलोड कर सकते हैं। और हमने जो अपडेट दी थी उसी के हिसाब से काम हो रहा है। तो इसके लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि जो भी ऑथेंटिक न्यूज़ आए आप सब तक तुरंत साझा कर दी जाए। वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक कर दें, चैनल पर पहली बार आ रहे हो तो सब्सक्राइब कर लें ताकि किसी भी एग्जाम से जुड़ी कोई भी जानकारी आती है तो आप सब तक वीडियो के माध्यम से साझा कर दी जाए। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।